हेलो एवरीवन, आज हम देखेंगे निर्माण उद्योग, मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री, ठीक है, अध्याय अट्ठारह। ठीक है, तो निर्माण उद्योग के अंतर्गत हम देखेंगे प्रस्तावना में क्या दिया गया है। भारत में उद्योगों का इतिहास बहुत ही पुराना है। उद्योग और व्यापार दोनों एक दूसरे के पूरक कहे जा सकते हैं। विनिर्माण या वस्तु निर्माण के लिए सामान्यतः उद्योग शब्द का प्रयोग किया जाता है। यह एक व्यवस्थित तथा संतुलित आर्थिक आर्थिक क्रिया है। इस क्रिया में क्या है, अनेकों कार्य सामूहिक रूप से सम्मिलित हैं। हालांकि भारत में उद्योगों को हालांकि भारत में जो उद्योगों की स्थापना वर्ष है अठारह सौ चौवन को मुंबई में स्थापित सूती वस्त्र की प्रथम इकाई से माना जाता है। ठीक है, किंतु भारत जैसे प्राचीन राष्ट्र के लिए यह इतना ही काफ़ी नहीं है। ठीक है, क्योंकि भारत में गुप्त काल, मौर्य काल, रामायण, महाभारत एवं वेदों में वर्णित विचरण को विवरण को क्या सूक्ष्मतापूर्वक अध्ययन नहीं किया गया है। ठीक, तो इसका अध्ययन करने से हमें पता चल रहा है कि जैसे जिसे हम उद्योग कहते हैं वे तो पहले ही हमारे दैनिक क्रियाकलाप के अंग रहे हैं। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट टॉपिक हम देखते हैं, भारत में औद्योगिक विकास दो चरणों में संपन्न हुआ है। ठीक है, जो भारत में जो औद्योगिक विकास हुआ है वो दो चरणों में संपन्न हुआ है। प्रथम चरण देखते हैं हम, स्वतंत्रता पूर्व औद्योगिक विकास, मतलब स्वतंत्रता के पहले जो औद्योगिक विकास हुआ उसको प्रथम चरण माना गया है। ठीक है, प्रथम चरण में क्या, स्वतंत्रता प्राप्ति से पहले भारत औद्योगिक दृष्टि से बहुत ही पिछड़ा हुआ था। ठीक, देश में क्या विभिन्न भागों में आर्थिक जो विकास है वो नहीं हो पा रहा था। तो देश में कोई कुछ भी उपभोक्ता वस्तुओं का उत्पादन किया जाता था और पूंजीगत जो वस्तुएं हैं विदेशों से आयात की जाती थी। ठीक है, तो सर्वप्रथम अठारह सौ चौवन ईस्वी में मुंबई में तथा 1855 ईस्वी में कोलकाता के समीप सिरसा में कारखानों की क्या स्थापना की गई वहाँ। ठीक है, तो अठारह सौ चौवन ईस्वी से 1865 ईस्वी तक प्रथम सूती वस्त्र तथा प्रथम जूट के कारखानों को जो है स्थापित किए गए वहाँ पे। ठीक, तो इस समय जब कोयला उद्योग तथा रेल रेलों का जो निर्माण भी इसी वर्ष में प्रारंभ हो गया था। तो बीसवीं शताब्दी के प्रारंभ तक भारत में आधुनिक उद्योगों का विकास प्रारंभ हो गया था। ठीक है, सन 1907 में बिहार के सकाची, ठीक है, सकाची में टाटा लोहा और इस्पात का जो कारखाने हैं वहाँ स्थापित हुई। ठीक है, प्रथम विश्व युद्ध में भारत को औद्योगिक विकास का एक सुनहरा अवसर प्रदान किया। युद्ध काल युद्ध काल में जो जूट और सूती वस्त्र उद्योग को बहुत ही अधिक लाभ हुआ। ठीक है, प्रथम विश्व युद्ध से तो देश में इस जो इस्पात उत्पादन भी क्या है, युद्ध का जो काल युद्ध काल में बहुत बढ़ गया। इस अवधि में क्या है, भारतीय जो पूंजीपतियों को भी युद्ध सामग्रियों के उत्पादन में पूंजी लगाने के लिए प्रोत्साहित किया जाने लगा। तो उत्पादन में जो वृद्धि का प्रमुख कारण क्या है, चीनी, कपड़ा, ठीक है, चीनी हो गया, कपड़ा हो गया, जूट, इस्पात तथा कागज आदि उद्योगों में तीव्र गति से वृद्धि हुई। उसके पश्चात देखेंगे द्वितीय विश्व युद्ध में क्या हुआ। द्वितीय युद्ध के युद्ध का जो के बाद का समय है, भारतीय उद्योगों के लिए कठिनाइयों का समय था। तो युद्ध काल में उद्योगों के लाभ से भारतीय उद्योगपतियों ने विदेशी कंपनियों से अपने जो उद्योगों को बहुत अधिक मूल्य देकर खरीदना प्रारंभ कर दिया। ठीक है, तो सन उन्नीस सौ सैंतालीस में देश विभाजन से भारतीय उद्योगों पर क्या जो है प्रतिकूल इसका प्रभाव पड़ा। तो सन उन्नीस सौ सैंतालीस में ही लियाकत अली बजट ने क्या किया, भारतीय उद्योगों की कठिनाई को और भी उग्र बना दिया। ठीक है, भड़का दिया उसको। उसके बाद नेक्स्ट देखेंगे हम द्वितीय चरण। प्रथम चरण तो हो गया स्वतंत्रता पूर्व औद्योगिक विकास। ठीक है, उसके बाद द्वितीय चरण में देखेंगे हम स्वतंत्रता उत्तर भारत में औद्योगिक विकास। तो देखेंगे हम स्वतंत्रता भारत में औद्योगिक विकास। तो देश में तो जो स्वतंत्र होने के बाद भारत में औद्योगिक दृष्टि से क्या हुआ, बहुत अधिक प्रगति की है स्वतंत्रता के बाद। ठीक है, आज उसकी गणना विश्व के प्रमुख औद्योगिक देशों में की जाती है भारत देश की, हम लोग सब जानते हैं ये सब। ठीक, तो स्वतंत्रता प्राप्ति के समय यहाँ का औद्योगिक विकास मुख्य रूप से उपभोक्ता वस्तुओं तक ही सीमित था। तो स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद के औद्योगिक विकास को पंचवर्षीय योजनाओं के माध्यम से समझना है। ठीक है, पंचवर्षीय योजना लागू हो गया था स्वतंत्रता के बाद। उसके बाद देखेंगे टॉपिक है हमारा उद्योगों के प्रकार। तो उद्योगों के भी प्रकार हैं, उद्योगों का वर्गीकरण कई प्रकार से हमने किया है। इसमें जो आकार, पूंजी निवेश और जो श्रम शक्ति के आधार पर उद्योगों को वृहद, मध्यम, लघु और कुटीर उद्योग में वर्गीकृत किया जाता है। किंतु क्या हुआ, भारत में उपलब्ध उद्योगों को उनकी क्षमता, आकार, कार्यप्रणाली के आधार पर निम्नलिखित श्रेणियों में रखा जा सकता है। तो इसमें पहला हम देखते हैं कच्चा माल तथा निर्मित वस्तुओं के आधार पर। ठीक है, तो कच्चा माल उसमें देखेंगे पहला भारी उद्योग। ठीक है, भारी उद्योग में इन उद्योगों में भारी कच्चे माल का प्रयोग होता है, जिसमें क्या है, विनिर्मित वस्तुएं भी भारी होती हैं, या जैसे कि उदाहरण देख लेंगे हम लोहा, इस्पात उद्योग। ठीक, उसके बाद देखेंगे सेकंड हमारा लो ये क्या, हल्के उद्योग। हल्के उद्योग, इन उद्योगों में क्या हल्के कच्चे माल का प्रयोग होता है, तो इनमें जो विनिर्मित जो वस्तुएं भी हल्की होती हैं। ठीक है, उदाहरण के लिए देखेंगे हम जो इलेक्ट्रॉनिक जो उपकरण होते हैं वे सब हल्के उद्योग में आ जाएंगे। उसके बाद दूसरा टॉपिक है पूंजी अथवा जो प्रकार बांटा गया है वो है पूंजी अथवा श्रम की गहनता के आधार पर। ठीक है, तो उसमें पहला है पूंजी परक उद्योग। ठीक है, पूंजी परक उद्योग वे हैं जिनमें बड़ी मात्रा में पूंजी का विनियोग आवश्यक होता है। इसमें क्या है, लोहा, इस्पात एवं एल्युमिनियम उद्योग जो है सम्मिलित किए गए हैं। उसी में दूसरा है श्रम परक उद्योग। श्रम परक उद्योग वे हैं जिनमें पूंजी की अपेक्षा श्रमिकों को नियोजित करने की अधिक आवश्यकता होती है। ठीक है, पूंजी परक में पूंजी की आवश्यकता होती है, श्रम परक में श्रम श्रमिकों की आवश्यकता होती है। इसमें लघु एवं कुटीर उद्योग सम्मिलित होते हैं श्रम परक उद्योग में। ठीक है, उसके बाद तीसरा हम देखेंगे पूंजी के स्वामित्व के आधार पर। तो जो पूंजी के स्वामित्व के आधार पे है, कितने तीन प्रकार बांटे गए हैं, सार्वजनिक उद्योग, निजी उद्योग और संयुक्त अथवा सहकारी उद्योग। तो सार्वजनिक उद्योग में देखेंगे ये वे वे उद्योग हैं जो स्वामित्व, प्रबंधन तथा नियंत्रण की दृष्टि से केंद्र सरकार तथा राज्य सरकार के अधीन रहते हैं। उदाहरण के लिए देखेंगे हम दुर्गापुर, राउरकेला तथा भिलाई इस्पात संयंत्र की जो कारखाने हैं वे। ठीक, दूसरा देखेंगे हम निजी उद्योग। निजी उद्योग वे उद्योग होते हैं जो स्वामित्व, प्रबंधन तथा नियंत्रण की दृष्टि से सरकार के अधीन नहीं रहते और सेवाएं तथा उपभोक्ता वस्तुएं वस्तुएं जनसाधारण को उपलब्ध कराते रहते हैं। ठीक है, उसके उसी में तीसरा है संयुक्त अथवा सहकारी उद्योग। तो जब उद्योगों में दो या दो से अधिक व्यक्तियों का जो सहकारी समिति का योगदान हो तो उस उन्हें संयुक्त अथवा सहकारी उद्योग हम कहेंगे। ठीक, चौथा प्रकार हम देखेंगे आकार के आधार पर। ठीक है, ये चौथा प्रकार देखेंगे हम आकार के आधार पर। आकार के आधार पर भी तीन प्रकार में बांटा गया है, वृहद उद्योग, मध्यम आकार के उद्योग, लघु आकार के उद्योग। तो वृहद उद्योग क्या हुआ, जब उद्योगों में बड़ी मात्रा में श्रमिकों का प्रयोग हो तथा विज्ञान तथा तकनीकी के माध्यम से उत्पादन भी बहुत ज़्यादा हो तो ऐसे उद्योग को क्या कहेंगे हम, वृहद उद्योग। उदाहरण के लिए देखेंगे वस्त्र उद्योग को हम क्या कहेंगे, वृहद उद्योग कह सकते हैं। ठीक, उसी में फिर देखते हैं हम मध्यम आकार के उद्योग। तो इनमें बहुत अधिक श्रम का प्रयोग नहीं होता, ना ही बहुत कम, अर्थात मध्यम रहता है। ठीक है, जैसे साइकिल उद्योग हो गया, ये मध्यम आकार के उद्योग के अंतर्गत आएगा। ठीक, उसके बाद हम तीसरा देखेंगे लघु आकार के उद्योग। तो लघु आकार के जो उद्योग हैं बहुत छोटे होते हैं, जिनमें बहुत कम व्यक्तियों की आवश्यकता होती है। इनमें ज़्यादातर परिवार के सदस्य मिलकर चलाते रहते हैं। इनमें पूंजी भी बहुत कम लगाई जाती है। इनमें तैयार माल इस जो स्थानीय जो बाजार को बाजार है जो वहाँ से उपलब्ध होने लगता है। ठीक है, उसी में पांचवा प्रकार हम देखते हैं उत्पादित माल के आधार पर। उत्पादित माल के आधार पर उद्योगों को पहला जो बांटा गया है वो उपभोक्ता उद्योग। ठीक है, उपभोक्ता उद्योग का उत्पादन करने वाले उद्योग उपभोक्ता उद्योग कहलाते हैं, जैसे कि वस्त्र एवं बेकरी उद्योग। उसी में दूसरा पॉइंट है पूंजीगत उद्योग। पूंजीगत उद्योग क्या है, वे उद्योग हैं जो पूंजीगत उद्योग जो वस्तुओं का उत्पादन करते हैं, जैसे चीनी, जूट, चाय, कहवा, खाद्य तेल आदि। ठीक है, उसके बाद देखते हैं विविध उद्योग। विविध उद्योग के अंतर्गत है आधार उद्योग, कुटीर उद्योग और ग्रामीण उद्योग। तो आधार उद्योग क्या है, वे उद्योग हैं जिनके दूसरे उद्योगों को आधार प्रदान करते हैं, जैसे कि लौह इस्पात उद्योग। ठीक है, जो दूसरे उद्योग हैं उसको क्या करते हैं, आधार प्रदान करने का काम करती हैं। ठीक है, तो दूसरा है कुटीर उद्योग। कुटीर उद्योग में वे उद्योग हैं जिनमें श्रमिक अपने घर पर ही स्थापित करने लगते हैं, यथा खादी, हथकरघा तथा चमड़ा उद्योग।
फिर तीसरा देखेंगे हम ग्रामीण उद्योग। ये वे उद्योग हैं पूर्णतः ग्रामों में ही विकसित होते हैं, जैसे आटा चक्की हो गया, कोल्हू से तेल निकालना, कृषि उपकरण बनाना आदि। फिर सातवां प्रकार हम देखते हैं, सातवां और आखिरी, कृषि जो कच्चे माल के स्रोत के आधार पर। ठीक है, तो उसमें पहला है कृषि पर आधारित उद्योग, दूसरा है खनिजों पर आधारित उद्योग, वनों पर आधारित उद्योग, चारागाहों पर आधारित उद्योग। ठीक है, ये यहाँ तक हमारा जो टॉपिक है वो समाप्त होता है। आगे जो नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे उद्योगों की स्थिति और मुख्य उद्योग। ठीक।